दोस्तों स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए हम लोग पहले एनालिसिस कर लेते हैं आज के अपने intraday स्टॉक का और फिर उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा स्टॉक था महानगर गैस लिमिटेड का। इसे बाय करना था आठ सौ सत्तावन पर और शॉर्ट सेल करना था आठ सौ तैंतालीस पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक दोस्तों ओपन हुआ था आठ सौ बावन पर और उसके बाद इस स्टॉक ने लो मारा था आठ सौ चौंतीस का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक ने ओपन होते ही अपने शॉर्ट सेल के सभी टारगेट्स को अचीव कर लिया और फिर उसके बाद यह स्टॉक ऊपर उठा और अपने बाय साइड के पॉइंट को ट्रिगर किया जो कि आपका था आठ सौ सत्तावन का और इसका आपका पहला टारगेट था आठ सौ साठ का, दूसरा टारगेट था आठ सौ छाछठ का। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक हाई मारा था, यानी कि हाई गया था आठ सौ चौंसठ पॉइंट पाँच का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल साइड के और बाय साइड के दोनों साइड के टारगेट को अचीव किया और एक अच्छी ट्रेड साबित हुई। उम्मीद करता हूं कि अगर किसी ने इस स्टॉक में ट्रेड डाला होगा तो उसने निश्चित तौर पर ही प्रॉफिट बुक किया होगा। आइए अब हम लोग देख लेते हैं कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। कल का हमारा intraday का स्टॉक रहेगा AUROPHARMA का। आप चाहें तो अपनी intraday की ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं। इसे बाय किया जा सकता है पाँच सौ उन्नीस पर, पहला टारगेट पाँच सौ बाईस का, दूसरा टारगेट पाँच सौ सत्ताईस का। अगर यही नीचे गिरता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं। पाँच सौ दस पर पहला टारगेट पाँच सौ सात, दूसरा टारगेट पाँच सौ दो का। और दोस्तों इस स्टॉक में स्टॉप लॉस रहेगा सिक्स पॉइंट का। तो कल की हमारी intraday की trade AUROPHARMA buy five one nine, short sell five one zero and the stop loss is six point. तो बहुत ही अच्छे से ट्रेड डालिए। intraday trading रूल्स को जरूर फॉलो करिए। Rule number one minimum profit, rule number two stop loss and the rule number eight three is proper breakout, यानी प्रॉपर ब्रेकआउट होने पर ही एंट्री लें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर दें। कल आप सभी से फिर मुलाकात होगी इसी समय पर, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।